आज़ो भन्दा करणों बर्ष पहला ये स्प्रित्थीमा दंत्यकार सरीश्री फर्गु राज्य थियू श्वचंद विचरण गरनी 4 से 50 देखी 6 से 50 कुईंटल होजन भायगा 20 पूर देखी 1 से 20 सम्हा लम्बाई भायगा तथा 20 पूर देखी 40 पूर शम्हा अगलू कात का ये अनुधा चीबलाई बैग्यानी खरूली डाइनुसर नाम ली संबधित गरेगा सब्सक्राइब यहें इस्परिफिविमाँ लगभग 12 करोर बर्स पहले ऑचानक बिलुप्त भयए और कहां गई जी पर एत्रा भिशाल भिमकाइशरी भैग कि दिश्रहर अचानक कसरी यो धर्ती बाट बिलुपत भाई अनेक प्रकार का डाइनुसर शरु थिये पानी मा विशाल का या डाइनुसर थिये बने जमीन मा शरीश्रिप देखी लिए रा आकास मा उलने सम्मा का डाइनुसर हरु धर्ती मा थिये मांगसा हरी देखी सहाकारी अनेक प्रकार का डाइनुसर हरु को सामराज जेतियो धर्ती माँ तर अचानक इस डाइनुसर हरु बिलुपत भए र संसार यो धर्ती डाइनुसर बिहीन हो न पगयो आखीर कहा गए ये डाइनुसर हरू रा कसरी ये डाइनुसर बिलू तवाए आज हामें येस विडियो मा चर्चा गर मिशूँ आउनुस अब डाइनुसर को योग मा जाओं येरो कदी रोचक रोमान चक्र पिचित रथू ते पिराण सरीश्री भरू को संसार इमद्दे केई सा कारी थी जी मांग्सा हरी रब येत दुवै फ्रकार का शोग भाय का डाइनुसर हरू थै इन्हीं का चार खुट्टा होंते बाडिका द्र匹टा काँ खूट्टा कम लामा होंती प्रारंबिक डाइनिसर मां प्लेटियो शोर करे बीस्फुट लाम होती हुँ यो पुनत्र साकारी थियु और थात केबल पनस्पती हरुबाटमात्र आपनो निर्भागर थियु शमय बिद्धाई जादा अरुपनी धहित्यकार डाइनिसर हरु अस्तित्त्र मा लाँ होता अज फ़ैको अलासकामा प्रोफिवर जमील है त्योर का इन गरत आखानुकन बिनस्पती हरुबान प्रयाप्ता माां अट्रमा उपलःब कर दो बातवन तातो न तातो थियो जुन इनी हरुका लागी लाबदा एक सिद्ध भायो अंखिर यो डाइनुस्टर हरु यती भीमकाया विशाल कसरी हो न पुगे यो पनी एस वीडियो मा हामी चार्चा गर ने जहूं जुन समय डाइनुस्टर ले यो धर्ती मा जन्मली हो त्यो यूग लाई मेश जोईक यूग भनी जा त्यो समय शरीश्रीप को यो धर्ती मा साम्राच्चे थियो तरो बातवन मा इका एक के येस्तो परिवर्तन भायो कि तेसलाई इक तैत्यकार जीबली सान सकेनन रा तेस अत्यनते भयांदक जंतोतीु। त्यो करिव पीस फूट अगलोती। रा इसको लंबय त्यो एक साऐ पीस फूट गर्दन धेरेनी लाम त्यो और ओजन 400 कुईंटर भंदा पनी त्यो यो हिर्दा जमिनी धर्कीनी ब्रोंटो सोर यो भंदा देरेने भाया नाक थियो एसको शरीर को लंबाई लगभग सक्तरी फूर तियो रोजन इसको लगभग 650 कुईंटल थियो बैज्याने खरुको अनुमान चा धर्तिमा यो भंदा देरेने भाया को कुणे इपनी प्राणी को अस्तित्तो असंभभ थियो यदि ब्रोंटो सोर अज्जा बड़ी भाया को भाया शरीर को भार खुट्ताले थामना नसक्रना को कारानले यो मर्नगाय को होने सक्षा यो साहकारी जीफ थिए आपनो खाना को होजीमा यो पानीमा विशेशकरी तलाव रिचन गर्ने गर्थिए येसका दौइ भाया थिए एक्तह खाना प्रापती रा दोसरो जमीन मा हिन्ड मा यसलाई जुन कठिनाई हुनतियो तेश पाट यह पाणिमा बात्ष ना सकतियो रा मांग्सारी डाइनीशर बाठ आपनो रक्षापनी गर ना सकतियो पानिमा संदैं बश्णियों डाइनुसार मा इस्टिको सोरस तथा डिप्लोडोकस को नामूर्ले खानिये छो इस्टिको सोरस को होजन करीब 10 तन उन्तियो केबल यो धास मात्र खाने गर थे और आपनो पेड बर थे दिप्लोडोकस 90 फिट लामू थे रतेसको वोजन लगबग 3,50 कुन्टल थे यो पानिमा समुद्रमा रतेसको नजिके बश्टियो एसले पनी आपनो खाना दास पात बनाएको थे यो पनी केबल दास पात मात्र खाने गर थे मांगसा आरी डाइनुसर मा एलोसोर धेरेनी खतरनाक थे यो पुचर को तुप्प देखिलियर मुक्षम यो लगबग 25 फूट लाम थे यो पचाडी को खुट्टा अगाडी को भन्दा धेरेनी लाम थे मोथार लाम पुचर दोडादा शर्री को सम्तुरन पनावनों मा स्वयुक गर थे यो अत्यन ते ढिम यृ समुद्हर मा गर्षस को लिसेयों गृत्य ब्रेक्यो स्वर सायत्यों यूको सबई भंदा बिशाल जल्य प्राणी थियो। एसको लंबाई सत्तरी फूर थियो। जसको गर्दन नी करीब 30 फूर लाम थियो। पानीमा डुबी रहदा पनी यू आफनू गर्दन बाहिर निकालेर सबई खुरा देखना सक्तियो। डाइनोसर को परिवार मा जल्य र थल्य प्राणी हरु भाई के इस ता प्राणी हरु पुनि थियो। जो हाबा मा पंग्चिजे उन न सकतियो। टीरो सोर उननी सरेश्रीप थियो। एसका दुबे अगाडी का खुट्टा डेनोमा पदली का थिये। इनमा टीरेनो डान सबै भन्दा ठूल थियो। एसको पुचर छोटो होन थियो। र दाना तोंदेने थियो। र डेना धेरेई लाम लगभग 20-25 फूर्ट सम्म को हुन जुन अत्यंते तुरलाप मानी छन। इने अवसेसको आधार मां पृतिविको आधिकाल का गाथा हारू हामी आज थापाउन सकीर है का छन। अंखिर लगभग 12 करोर बर्स सम्म जल जमीन र हावामा एक्छत्र राज्य गरने इसको समधान खोजनक उलागी बईयानिक लिए कि आपनो मत प्रस्तोत गर्दै भने मेंका छन। तरपनी कम्यों बैयानिक हरूले इने हरो को लोप हुनुमा प्रिविन उक्रान हरू देखाये आज तु आपी हामी कुले निस्ष्षित निष्कसमाँ पूग्न सक देनों। देरें बैग्यानी घर को विचार सके डाइनोसर लोपोनुमा जलवायो को सवी भन्ना ठुल हाथ थियो मेशो जोई की यूग को अन्तेमा प्रितिविको अधिकाम सब भुबाग मा एका एक ठुलो परिवर्दन आयो अलासका जस्तो देश जहां खजूर का प्रिक्षा उम्रने गर थियो बराफले ढाकियो डाइनोसर चीशो रगत भाय को जन्तु थियो जसको शरीर को ताप बातबन को ताप अनुकुल पदलें थियो अथा धेरे चीशो शन गरना नसक नाखो कारणले उनिहरुको नस्टवायो एस्तो परिश्तितिमा इदईतेकार जीवले आफले लुकाउने इस्तान पाउने सके न अथा शाना सरीश्रीप नहीं बाचे जो आफले लुकाउने मा समर्थ बाए अर्था एस्ता सरीश्रीप नहीं बाचे जो धूलोमा बसन सकते सानो सानो आकारकार दूलोमा बसन सकने हरु तो चीशो बाट आफले पचाउन सके रा उनिहरु बाचे तरही ठुला ठुला डाइनोसर हरु बाचन सके न अतल साना स्राफिश्री भरुप भाशन सकी, उनियारुको मस्तिशक उनियरुको शरीर को उत्तुलानामा तेरी सानरो कमजोर थियो, डाइनोसर को सरीर उसको मस्तिशक बंदा लगबग 25,000 कुना भारी दियो, यही बैग्यानी घरुको बिचार एस्तोपनी छाकी, त्यो समयमा केई इस्तन भाई जीब को आभीर भाव भायो तीनले इने हरुका अंडा हान थाले फलता डाइनुसर लुपत भायो खाद्दे अबाप चलबायो परिवर्तन सक्तिशाली हिम्स्रक जीब को उद्भाव को कारण डाइनुसर भिलुपत भायो भन्ने गरीं छाम अर्था युट बाईगयानिक हरुले दियेको मुख्य कारण चाहिं त्यो बेला जुन किस्यम को जीब प्रिथिव मा आयो तेसले टाइनुसर को अंडा हरुलाई आपनों खाना बनावने भायो कारण दे उन्हेरुका अंडा हरु शकियो उन्हेरुका जती अंडा पारे पनी तिनी जनवार खाय दीने भाय काले उन्हेरु बिलुपता होना अभिशाप्त भाय बन्ने यवटा नया बाईगयानिक कारण पनी आयेको चाहिं और को याउटा खारण जुवालामो कि जुन भारत्यय छेत्र मां 20 साल जुपर्ट भायए और्धिय चेत्र का मांतर लुपर्ण मां पैर ktरण से घॅज जुपर्ण कातवा ब्र्वाद से ता आफ्रीका अमेरिका त्स रान्स में भुबाग ब्लналां त। तेसकारन जो अलामकी बिश्पोटला इसको कारण मानना सकी दाइना महनने भईयानिक हरूली आधार्ती एकाशन। उलका जर्नुलाई डाइनुसर हरू बिलुपत हुने और को युटा कारण मान येकोशन। डाइनुसर को लोफ हुन। बिविन्न तालमेल हरू मिलावनों खोजी रहे काशन। भईयानिक हरूली। उलका पिंडमा कार्या गरी रहे का भईयानिक प्रोफेसर हरू एस बारे मां एस तो बिचार ब्यक्त गरशन। डाइनुसर लोफ हुनुको संदर्वा मां हमिले अंतरिक्ष्य या ब्रमांडिय घटना हरू को यो गुड रहस्या को हल खोजीन। परने हुँचा। जस्तो की सर्वा बिदिच्छा की प्रितिवी मां धुम्रकेतु रह उलका हरूरे उत्पात मचाई रहांचा। एस्तो संबब सकी लगबग एक साई किलोमीटर प्यास को बिशाल उलका पिंड जो हर दस करोड बर्समाई एक प्रटेक्ट धर्तिमा बज्रजए खोच्छा त्यो समाई खोच्छे को होला। जब डाइनोसर धर्तिमा बिचरण गरी रहे गोतियो। उलका पात को प्रभाप को बातबर्ण मां क्रामतिकारी परिवर्तन अचानन जलबायू परिवर्तन सुर्य को प्रकास उलका पात द्वारा उत्पन्द धुलोले रोकीनों प्रितिवी को ताप मौसादन बिर्दिया गरीत कारण ले गर्दा खेरी यो संबब भायो कि डाइनोसर यो धर्ति बाट बिलोब भायो। रहे सलाई उलका पर्षा और थात एस्ट्रोईड हरू को प्रहार जुन प्रिथिमा भायो। तेसे को कारण ले यहां बाट डाइनोसर अलुब बिलुपत भाय बनने यो कारण बर्कले अमेरिका विश्वविद्यालाएका प्रोफेसर लुई आल्वारेज को नेत्रुत्त मां एक सोत दल्ले इरिडियम नामक एवटा तत्तो को उपस्तितीले डाइनोसर बिलुपत भाय को हो भनने कारण दिये का छन। बास्तमां यो तत्तो धर्तिको सत्तमां उपस्त परवत मा पाई देना यो चंद्रसत धुमकेतु तथा उल्कामा वने यो शत तत्तो पाई छा या समकी धर्तिको गर्व मापनी यो पाउने गरींचा छाटत करोड बर्ष पहला पुरानो जिवासमा जो डाइनोसर यूग को समाप्तिको सांक्सी हो ले यो इंगित गर्षकी उनिहरुमा इरिडियम धिरेई मात्र मा रहेग। यही कारण ले धुमकेतु उलका पिंडा धर्तिको गर्व मा रहेग। इरिडियम तथा डाइनेसर को बिलिप्तिको बिच एक समिकरन अवश्य बनी छाव भनने कारण देहाएगाशन। शिकागो विश्य विद्यालाई का टेविट रोफ रजून सेकास्की का आफना क्याई विचार हरुशन। धर्तिको दुमकेतु संग को भिरंतलाईने ती बैज्यानिक दोए डाइनेसर लोपुने कारण माच्छन। इनिहरुको यो दाबा छकी डाइनेसर को सामुईक पिनास लगभग हरेक अडाई करोड बर्स पची भाहिराई गुथिऊ। इस्तोखालको नियमित अंतरालमा घटनी परी घटना पिर्थिवाट बाईर सुधूर अंतरिक्ष्य व्यावदान बिना असम्भवचा। इनिहरुको भनाई यो पनी छा कि कयो धुमकेतु हरुजुन सवर परिवार को सदस्य होन तर शुरिय वंदा धेरे पराशन गुम्दा गुम्दाई पिर्थिविको गुर्त्व आक्रशन को सीमामा प्रवेश करशन। इस्तो भायमा तेसको धर्तिशांको ठोकाई अथाबा मुडवेड अवस्य होन्चा। बुजन सखेगा छाएनों कदाचिर डाइनुसर विश्य सग्यां डाक्टर ओलवर्ड धिगे बांचा। आपनों पुस्तक द एज अफ रेफ्टाइल्स अर्थात सरी श्रीपको यूग मा उनी लेक्षन एकई समय विश्यो का सबई भागमा पाईने सबई प्रकार का ठूल चाहिए ना बुजन जीबधारी अफ़लाइ बातमन अनुकुल ढालना समर्थ होना शक्देना ती जीवित रहन शक्देना। केबल तीने जीबधारी रहन सक्चन जसले परया बरणको प्रतिकुल परिस्तितिको स्वामना सजिले गर्न सक्चन। बांकि जीबधारी हरू नस्टे होन चन। ति ओवो योगपची तमाम प्राणी अस्तित्तों माए जसको सरीर बातमन अनुकुल थियो। मानबो निहरू मद्दै सवई वंदा धेरे योग्या और पिकसित प्राणी हो। एसको पछाडी को सवई वंदा ठूलो कारण हो मानबय मस्देश्क, ठूलो एवं सुभिकसित होन। डाइनेसर लुपत होनुको और को एक कारण पनी थियो, तियो हो उँ महामूर्ख जानत थियो। तेसले ये बदली दो परिश्थिती अनुरूप आपलाई परिवर्तन करना सके न, रा समय सांगई यो बिलुपत भायो।